नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बेहद खास ने उनसे एक मांग कर दी है, जिस पर नीतीश कुमार को अब विचार करने की जरूरत पड़ गई है। ये मांग bajrang dal को बैन करने की है। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सांसद ने मुख्यमंत्री से ये मांग कर दी कि Bihar में पूरी तरीके से bajrang dal को बैन कर देना चाहिए। इसके पहले भी वो अपने बयान को लेकर काफी चर्चाओं में बने हुए थे और अब एक बार फिर उनका ये बयान सुर्खियों में आ गया है। दरअसल इन दिनों नालंदा के सांसद सुर्खियों में रहने के लिए अलग अंदाज में बयान दे रहे हैं। कुछ दिनों पूर्व उन्होंने कहा था कि यदि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार नालंदा से लोकसभा चुनाव लड़ना चाहे तो वो स्वेच्छा से हट जाएंगे। वहीं बुधवार को उन्होंने कहा कि Bihar में Bajrang Dal पर बैन लगानी चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि भगवान राम की पूजा सब लोग करते हैं, लेकिन भगवान राम के नाम पर Bajrang Dal उनके सहायक और बहुत बड़े हितैषी हो रहे हैं। उनके नाम पर भीड़ इकट्ठा करके उसी से किसी न किसी तरह की गलतफहमी में घटना घटती रहती है, इसलिए ऐसे संस्थान को बैन कर देना चाहिए। नालंदा सांसद ने आगे कहा कि Bihar में हम लोगों की सरकार है और अब इसे हम लोग जरूर बैन करेंगे। Bajrang Dal में अगर अच्छे लोग हैं और अच्छा काम कर रहे हैं तो अच्छी बात है, लेकिन Bajrang Dal नालंदा के सभी लोगों को ऐसे नहीं कि Bihar शरीफ बुलाकर बजरंग बली की मूर्ति को हटा दे। Bajrang Dal के लोग ऐसा करते हैं, उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। हमने जिला अधिकारियों को आदेश दिया है कि कोई भी दल हो, अगर अगले साल से इस पर रोक जरूर लगाई जाए ताकि समाज में आपसी भाईचारा बना रहे। नालंदा से जदयू सांसद ने बड़ी मांग करते हुए ये साफ कह दिया कि Bihar में हमारी यानी कि महागठबंधन की सरकार है और अब Bihar से Bajrang Dal को पूरी तरीके से बैन कर दिया जाएगा ताकि आपसी सौहार्द, सुख, शांति और भाईचारा बना रहे। ऐसे में उन्होंने कहा कि हमने जिला को ये आदेश दे दिया है कि चाहे कुछ भी हो जाए, अगले साल से ऐसे संस्थान पर बैन हो जाना चाहिए। अब देखने वाली बात यह होगी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार क्या अपने किस खास सांसद की मांग को पूरा कर पाते हैं। चूंकि Bajrang Dal एक फेमस संस्थान है जो कि देश के विभिन्न कोनों में देखा जाता है और इस Bajrang Dal के द्वारा कई तरह की एक्टिविटीज भी देखने को मिलती है। और अब जदयू सांसद ने साफ कहा कि Bajrang Dal के लोग, Bajrang Dal के भीतर अगर कुछ लोग अच्छा काम कर रहे हैं तो अच्छी बात है, लेकिन इससे काफ़ी परेशानी भी बढ़ रही है जो अन्य लोगों के द्वारा काम किया जा रहा है और उसकी वजह से इसे Bihar में पूरी तरीके से प्रतिबंधित हो जाना चाहिए। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही है। ना कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।